हेलो दोस्तों, मेरा नाम आशीष, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल हंगर स्टडीज़ पे। तो दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है national sports and games of some country, अलग-अलग देशों के राष्ट्रीय खेल। चलो दोस्तों शुरू करते हैं आज का टॉपिक ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया का national sports है क्रिकेट, नंबर ऑफ प्लेयर ग्यारह। तो आप ऑस्ट्रेलिया का flag भी आप देख सकते हैं और नीचे क्रिकेट का ग्राउंड। उसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं भारत। भारत का national sports हॉकी नहीं है, भारत का कोई भी national sports नहीं है। स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री ने कंफर्म किया था भारत का कोई भी national sports नहीं है। तो भारत का national sports हॉकी सिर्फ माना जाता है, ऑफिशियली भारत का कोई भी national sports है नहीं। तो ये इसलिए माना जाता है भारत का अच्छा प्रदर्शन ओलंपिक में। तो उन्नीस सौ अट्ठाईस से लेकर उन्नीस सौ छप्पन तक भारत ने ओलंपिक में हॉकी में छः गोल्ड मेडल जीते थे और उन्नीस सौ अस्सी तक भारत ने ग्यारह गोल्ड मेडल जीत लिए थे, जिस कारण भारत में ये फेमस हो गया। तो भारत का कोई भी नेशनल गेम नहीं है। शायद आने वाले टाइम में कबड्डी या क्रिकेट को national sports कर दिया जाए। तो उसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं United State of America, national sports baseball, number of player in baseball nine. Cricket की तरह दिखने वाला ये खेल बेसबॉल बिल्कुल मतलब क्रिकेट की तरह थोड़ा सेम है। तो national sports of America baseball. उसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं चाइना। चाइना का national sports है दोस्तों table tennis, number of player in table tennis one और टू। आप चाइना का flag भी देख सकते हो, नीचे खेलते हुए भी देख सकते हैं टेबल टेनिस। तो उसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं फ्रांस। फ्रांस का national sports है football, number of player eleven. तो national sports of France football. उसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं इंडोनेशिया। इंडोनेशिया का flag भी देख सकते हैं, national sports of Indonesia friends badminton, number of players one और टू। ये डिपेंड करता है गेम सिंगल लगी है डबल लगी है। तो national sports of Indonesia badminton. उसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं नेपाल, भारत का पड़ोसी देश। नेपाल का राष्ट्रीय खेल है वॉलीबॉल, नंबर ऑफ प्लेयर छः। तो आप नीचे खेलते हुए देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं रसिया। तो रसिया का national sports है दोस्तों बैंडी, रशियन हॉकी, जो मतलब आइस के ऊपर खेली जाती है, हॉकी की तरह ही है। नंबर ऑफ प्लेयर बैंडी इलेवन। तो लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था what is the national sports of Russia, तो उसका आंसर है बैंडी, रशियन हॉकी। तो दोस्तों उसके बाद हम आगे बात करते हैं बांग्लादेश। बांग्लादेश भी हमारा पड़ोसी देश है। इसका national sports है कबड्डी। कबड्डी भारत में बहुत ही फेमस है, शायद आने वाले टाइम में कबड्डी को भारत के national sports कर दिया जाए। तो number of players in kabaddi seven. तो दोस्तों उसके बाद हम बात करते हैं England, national sports cricket, number of player in cricket eleven. Cricket का जन्मदाता इंग्लैंड को ही माना जाता है और क्रिकेट उन्हीं देशों में ज़्यादा प्रचलन हुआ जहां पर अंग्रेजों ने राज किया था। तो national sports of England cricket. उसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं अर्जेंटीना। अर्जेंटीना का national sports है पाटो। पाटो जो मतलब घोड़े के ऊपर खेल के मतलब ऐसे बॉलों को उछाला जाता है। तो number of player in polo four. तो अर्जेंटीना का national sports है पाटो। बचपन में हम टीवी में ऐसा खेल देखा करते थे पर उस खेल का नाम पता नहीं था तो उस टाइम, तो उसका नाम है पाटो।
उसके बाद दोस्तों बात करते हैं न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड का national sports है रग्बी यूनियन। तो आप नीचे देख सकते हैं rugby union, number of player fifteen. तो national sports of New Zealand rugby union. उसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं डेनमार्क। डेनमार्क का national sports है दोस्तों handball. Number of players in handball seven. तो आप नीचे हैंडबॉल खेलते हुए देख सकते हैं ऊपर national flag ऑफ डेनमार्क। उसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं हंगरी। हंगरी का national sports है water polo. Number of player in water polo seven. तो आप नीचे खेलते हुए देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं ईरान। ईरान का national sports है wrestling. Number of player in wrestling one. Wrestling मतलब कई टाइप की होती है, तो रेसलिंग हम फ्री स्टाइल रेसलिंग की बात हम कर रहे हैं। तो आप नीचे खेलते हुए देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं भूटान, भारत का एक और पड़ोसी देश। तो भूटान का राष्ट्रीय खेल है आर्चरी, धनुर्विद्या, जो प्राचीन भारत में रामायण और महाभारत में देखी जाती थी। तो number of player five players and separated by safe zone. ये कम ज़्यादा होते रहते हैं कंपटीशन के अकॉर्डिंग, जितने सेलेक्ट होते हैं उसके अकॉर्डिंग ये होते रहते हैं। तो लिखा हुआ separated by safe zone. National sports of Bhutan archery. तो उसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं कनाडा। कनाडा का national sports है ice hockey in winter, lacrosse in summer. तो number of player ice hockey six and lacrosse twelve. Ice hockey आप देख सकते हैं स्क्रीन पे राइट साइड और, और लैक्रोस आप लेफ्ट साइड देख सकते हैं स्क्रीन पे। तो उसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं जापान। जापान का national sports है सुमो रेसलिंग। मोटे मोटे पहलवान आप नीचे देख रहे हैं स्क्रीन पे। और number of player in sumo wrestling one. तो national sports of Japan sumo wrestling या जूडो। उसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं साउथ अफ्रीका। साउथ अफ्रीका का national sports है rugby. Number of player rugby in fifteen. तो आप नीचे देख सकते हैं रग्बी खेलते हुए, तो ऊपर अफ्रीका का flag. तो national sports of South Africa rugby. उसके बाद दोस्तों बात करते हैं साउथ कोरिया। साउथ कोरिया का national sports है sports है taekwondo. Number of player taekwondo one. तो आप ऊपर साउथ कोरिया का flag और नीचे खेलते हुए टाई कमांडो देख सकते हैं। तो रशियन का national sports है, तो साउथ कोरिया का national sports है taekwondo, number of player one. उसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं स्कॉटलैंड। स्कॉटलैंड का national sports है golf golf. Number of player several individual compete simultaneously. तो इसमें मतलब कोई फिक्स नहीं है प्लेयर, एक दो तीन चार कुछ भी मतलब हो सकते हैं। Each hole is played once in the round on standard course of eighteen holes. The game can be played by any number of people, although typically group playing will have one to four people playing in a round. दोस्तों एक से चार तक मतलब ग्रुप में खेल सकते हैं। स्कॉटलैंड का नेशनल गेम गोल्फ। उसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं लिथुआनिया। लिथुआनिया की बात करते हैं, नीचे आप इसका national flag देख सकते हैं। और national sports of Lithuania basketball. Basketball बहुत फेमस गेम है। तो number of player फाइव। दोस्तों उसके बाद हम बात करते हैं नॉर्वे। नॉर्वे का national sports है दोस्तों cross country skiing. Number of player it is an individual event. Norway में तो इसमें फिक्स की हुई है स्ट्रेंथ, मतलब सोलह हज़ार तक पार्टिसिपेट कर सकते हैं एक टाइम में। तो अलग अलग मतलब रूल होते हैं इनके, और ओलंपिक में भी इसका मतलब रूल अलग है, वहाँ पे अलग प्लेयर होते हैं स्ट्रेंथ। तो national sports of Norway cross country skiing. उसके बाद दोस्तों बात करते हैं स्विट्जरलैंड। स्विट्जरलैंड का national sports है शूटिंग और gymnastic. Number of player shooting depending on competition, और जिम्नास्टिक में सेवरल इंडिविजुअल कम्पीट सिमल्टेनियसली।
स्विट्जरलैंड का national sports है शूटिंग और जिम्नास्टिक्स। उसके बाद दोस्तों बात करते हैं क्यूबा। क्यूबा का national sports है दोस्तों baseball. Number of player baseball nine. Cricket की तरह दिखने वाला बेसबॉल अमेरिका का भी नेशनल खेल है। तो दोस्तों क्यूबा को ऊपर आप national flag देख सकते हैं और national sports of Cuba baseball. तो दोस्तों उसके बाद हम बात करते हैं स्पेन। स्पेन को ऊपर आप flag देखिए और स्पेन का national sports है football. Number of player eleven. तो दोस्तों आप नीचे फुटबॉल देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं स्पेन का नेशनल फुटबॉल था फुटबॉल। और दोस्तों आज हमारी वीडियो यहीं पर समाप्त हुई, तो हमें इजाज़त दीजिए। इसी तरह हम आपसे आगे भी मिलते रहेंगे। जय हिंद, जय भारत, थैंक यू.